नमस्कार मैं अभेराज और आप देख रहे हैं वीके नियूज बदल कर इसलाम कबूल करने के लिए दबाब बनाते हैं इस बीच उत्रपरदेश के महुवा जिले से एक बेदी हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है जिसमें शहर कोतवाली पुलिस ने उत्रपरदेश विधी विरुद धरम संपरिवर्तन प्रतिशेत कानून के तहत मामला दर्च कर शुकरवार को एक यूवग को गिर्फतार किया है पुलिस ने इसकी जानकारी देते हुए बताया कि दूसरे समुदाय के यूवग मुन्ना खान पर आरोप है कि उसने हिंदू बनकर एक विवाहिद 20 साल की महिला को पहले अपने प्रेम के जाल में फसाया फिर उसे किड्नाप कर ले जाने के बाद उस पर धरम परिवर्तन का दबाब बनाया आई अब आपको पूरा मामला बताते हैं महुबा शेहर को द्वाले की प्रभारी निरक्षग ऐसे चो अनूप कुमार दूबे ने शुकुरवार को बताया कि गुरवार को 21 वर्ष यह महिला की शिकायत पर उत्रपरदेश लव्जिहाद की खिलाफ लाए गए कानून के तहट मामला दर्च कर शुकुरवार को महुबा शेहर के ही एक महुले में रहने वाला आरोपी मुन्ना खान जिसकी उम्र 25 साल है उसे किरफतार कर लिया गया है और उसे संबंदित कोड में पेश भी किया गया इसी के साथ प्रात्मी की के आधार पर उन्होंने बताया कि शेहर के एक महुले में रहने वाली और वो अपने पती के साथ दिल्ली में रहने लगी। पीडिता के मुताबिक उन्होंने बताया कि 18 फरवरी को वो दिल्ली से अपने माई के आई और उसी दिन मुन्ना ने उसे किड्नैप कर उरही में स्थेत अपनी बेन के घर ले गया और वहाँ उसे 14 दिन रख कर उसके साथ रेप किया। पीडिता ने आरोप लगाया कि वहीं उसके हिंदू ना होने के उसको पता चला था। ऐसे चुनों आगे बताया कि महिला का आरोप है कि यूवक ने रेप की घटना का अश्रील वीडियो भी बनाया और उसे शोशल मीडिया पर वाइरल करने की धमकी दे कर उस पर धरम बदलने का दबाव बनाया। दूबे ने वदाया कि आरोपी मुन्ना खान के खिलाफ अपरन दुशकरम मार पीट जान से मार डालने की धमकी और उत्रपरदेश विदी विरुद धरम संपरिवर्तन प्रतीचेद अधी नियम के तहद मामला दर्ज कर आज उसे नियायले के समक्ष पेश किया गया है जहां से उसे 14 दिन की नियायक रहसत में जेल भेज दिया गया है वैसें घटनाओं से समाज के इन कीडों की घटिया सोच और उनकी घटिया परवरिश का भी सवाल उड़ते हैं ऐसे लोग ना केवल देश के लिए खत्रा हैं बलकि ये लोग मानवता के दुश्मन हैं ऐसे लोगों से मैं जंदा की तरफ से सिर्फ एक सवाल पूछना चाहता हूँ कि हिंदू युक्तियों के साथ ऐसा घिनोना काम करने से इन्हें मिलता क्या है क्या इनका कथे तोर पर अल्ला इन्हें इस अपरात की इजादत देता है वो कौन है जो मजब के नाम पर भटके हुए नौजवानों को इस तरह की सीख देता है कि ऐसा करने से वो लोग अल्ला की इबादत कर रहे है इन से पहले मौलानाओं को सजा देनी चाहिए जो भटके हुए नौजवानों को आराजकता फैलाने के लिए बेलगाम जानवरों को गलत सिक्षा देते है लोगों का कहना है कि उन्हें तो फासी पर चला देना चाहिए इस पर आपकी क्या रहा है हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर जरूर बताएं और देखते रहें BK News धन्यबाद